तो दोस्तों Samsung की तरफ से Samsung Galaxy A22 5G smartphone के लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ निकल के आ चुकी है। फाइनली इस डिवाइस के लिए Samsung की तरफ से November 2021 का लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट जो है वो रोल आउट करना शुरू कर दिया गया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो अपडेट है वो हाल ही में रोल आउट किया गया है और इसके अपडेट का जो फाइल है वो तकरीबन 579 MB की है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस अपडेट में आपको अक्टूबर 2021 का जो है सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है। इसके अलावा सिस्टम की परफॉर्मेंस और इसकी स्टेबिलिटी को इम्प्रूव कर दिया गया है और साथ ही ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है। इसके अलावा सिस्टम में अननोन बग्स जो भी देखने को आपको मिल रहे थे वो इसमें फिक्स कर दिए गए हैं। इसके अलावा Bedtime मोड का एक नया फीचर जो है इसमें आपको इसके नोटिफिकेशन पैनल में देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ पर आपको ऐड करना पड़ेगा। अगर आप Bedtime मोड को अनेबल करते हो सेटिंग में जाकर या फिर नोटिफिकेशन पैनल से, तो आपकी जो पूरी की पूरी स्क्रीन है वो ब्लैक एंड वाइट हो जाएगी, जिससे कि आपकी फ़ोन की मान लो अगर बैटरी वगैरह कम है तो आप इसे अनेबल कर सकते हैं। उस टाइम पे आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो कम यूज़ होगी और आप अपने पूरे फ़ोन को इस्तेमाल भी ब्लैक एंड वाइट मोड में अच्छे तरीके से कर पाएंगे कम बैटरी में भी। तो ये काफ़ी ज़्यादा काम का एक फ़ीचर जो है साबित होता है। अगर आपकी बैटरी कम हो जाती है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है ये रोल प्ले करेगा ये फीचर आपके स्मार्टफोन में। इसके अलावा स्मार्टफोन में और भी इंप्रूवमेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा Samsung की जितनी भी स्टॉक एप्लीकेशन है, जैसे कि Samsung नोट्स, Samsung इंटरनेट या फिर Samsung के वेदर वाली जो एप्लीकेशन है या फिर Samsung की और भी कई सारी जो एप्लीकेशन आपको देखने को मिलती है वो सारी की सारी नए वर्जन में अपडेट कर दी गई हैं। तो ये कुछ इंप्रूवमेंट्स आपको देखने को मिलेगी इस अपडेट में। तो फाइनली अगर आपके पास भी Samsung Galaxy A22 5G smartphone है तो आप भी इस अपडेट को चेक कर सकते हैं अपने सॉफ्टवेयर अपडेट में जाकर। अगर आपको ये अपडेट मिला है तो फाइनली आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसके बाद आपके भी स्मार्टफोन में ये सारी इंप्रूवमेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगी और साथ ही के साथ आपको Bedtime मोड का एक नया फीचर भी देखने को मिल जाएगा जो कि कम बैटरी में काफ़ी अच्छा यूज़ करने के लिए सही है। तो दोस्तों ये छोटी सी न्यूज़ Samsung Galaxy A22 5G के लेटेस्ट नवंबर के अपडेट की निकल के आई थी। उम्मीद करता हूँ आज की इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर कीजिए और साथ ही सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को भी ऐसे अपडेट्स के लिए। फिर मिलेंगे ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।